हम इस समय गाजीपुर बॉर्डर पर मौजूद है और आप यहाँ देख रहे हैं, ये जो महिला हैं ये इंटरनेशनल शूटर हैं और किसान की बेटी हैं, जो बुलंदशहर से पिछले 26 दिनों से लगातार यहाँ पर किसानों के समर्थन में आ रही हैं। पूनम पंडित नाम है इनका और इनसे बात करते हैं कि ये कब कब किन किन हालातों में यहाँ पहुँच रही हैं और क्या इनका मकसद है। पूनम जी, आप किसान की बेटी हैं और इंटरनेशनल शूटर भी हैं।
जी।
आप पिछले 26 दिनों से यहाँ लगातार आ रही हैं, क्या मुख्य मांगे हैं आपकी?
जी। बस यही मांगे हैं, एमएसपी पे कानून लाएं और ये जो तीन काले इन्होंने हमारे धप्पे लगाए हैं उसको वापस लें, बस यही मांग है और कोई मांग नहीं है।
अच्छा, तो आप बुलंदशहर में कौन से गांव से हैं?
मैं डिस्ट्रिक्ट बुलंदशहर से हूँ और सिकंदराबाद में मेरा गांव है, सिकंदराबाद से हूँ मैं।
अच्छा, तो और इंटरनेशनल शूटर भी हैं आप?
जी। जी हाँ, मैंने ओपन से इंटरनेशनल खेला है, नेपाल में 2018 में मेरा गोल्ड मेडल है।
अच्छा, तो अभी जिस तरीके से लगातार सरकार की तरफ से बात आ रही है कि कानून तो वो वापस नहीं ले सकते, लेकिन जो मांग है किसानों की उनके आधार पर अमेंडमेंट या बदलाव कानून में ज़रूर कर सकते हैं, और उसको लगातार पहले बातचीत भी हो चुकी है और अब भी फिर से सरकार की तरफ से किसानों को ये प्रस्ताव भेजा गया है कि आप एक बार फिर से जो है बातचीत के लिए आ सकते हैं।
जी। कानून वापस तो उनको लेना पड़ेगा हर हालत में, ये आप जान लीजिए, क्योंकि उनको पता है किसी चीज़ में संशोधन करना, इसका मतलब उन्होंने गलती की है, तो हम उस गलती को अपने मत्थे क्यों मंडवाएंगे। गलती उन्होंने की है तो वो अपनी गलती को माने सभी किसानों के सामने, और ये जो इन्होंने किया है इसको वापस ले, इस बिल को, ये गलत है, सभी को पता है देश में पूरे में और विदेशों में भी ये बात पता है कि मोदी जी ने गलत किया है इस कानून को पास करके, ये तो इनको लेना ही पड़ेगा डेफिनेटली। इसमें कोई ये वाली बात नहीं है कि वो नहीं लेंगे, कितने दिन तक बोलते रहेंगे नहीं लेंगे नहीं लेंगे, और हम लोग भी बोलते रहेंगे कि आंदोलन ऐसे ही चलेगा और इससे ज़्यादा आगे बढ़ेगा। ठीक है, उनको ये तो वापस लेना ही पड़ेगा, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों लेना ही पड़ेगा उनको।
और आप पिछले 26 दिनों से जैसे यहाँ लगातार आ रही हैं, तो कितने बजे यहाँ पहुँच जाती हैं और फिर कितने बजे तक यहाँ पे किस किस तरीके से किसानों को सपोर्ट कर रही हैं?
जैसे जैसे मुझे टाइम मिलता है, सुबह तक कभी 10 बजे आ जाती हूँ, कभी 11 बजे मैं आ जाती हूँ, कभी 12 भी बज जाते हैं, शाम को जाने में कभी 6 भी बज जाते हैं, 8 भी बज जाते हैं जाने में। तो कोई रूटीन ऐसा नहीं है, शेड्यूल मेरा बंधा हुआ कि मैं सुबह एक ड्यूटी की तरीके से ही आती हूँ, बट मैं आती ज़रूर हूँ।
और किस तरीके से यहाँ पे और सपोर्ट करती हैं किसानों का?
बस सपोर्ट करते हैं यहाँ पे ये लोग इतने लंगर लगा रखे हैं, उसमें भी हमसे जो हेल्प बनती है, किसी को देना, खिलाना पिलाना, अपने हाथ से वो सेवा भाव कर देते हैं। और बाकी तो आंदोलन में आना ही सबसे बड़ा सहयोग है।
और आपके पिताजी भी किसान हैं?
मेरे फादर साहब अब नहीं हैं, वो किसान थे, और मेरी मम्मी है, मेरे पापा अब नहीं है, मेरे ताऊ जी हैं, वो भी खेती करते हैं, खेती है हमारे।
अच्छा।
जी।
अच्छा, तो आप बाकी आपके गांव में या वैसे जैसे कुछ किसान जो है यहाँ इंदिरापुरम में रामलीला मैदान में आए हैं, इस बिल के इन तीनों कानून के समर्थन में वो लोग बैठे हैं, तो उनसे आप कितना वाकिफ रखती हैं?
देखिए, हमने तो उनको देखा नहीं जो भी आए हैं, लेकिन जो इस बिल के समर्थन में आए हैं वो किसान ही नहीं है, वो अस, असली देशद्रोही है, क्योंकि जो देश के हित में बात है उसका समर्थन नहीं कर रहे हैं वो लोग।
अच्छा।
वो लोग जो ये अडानी अंबानी ये बड़े बड़े उद्योगपति हैं उनके समर्थन में जो कानून है उसका समर्थन कर रहे हैं, तो वो गलत कर रहे हैं। तो हमें तो मिले नहीं है ना, हमने उनको देखा है। बाकी अगर वो आए हैं इस बिल के समर्थन में तो वो गलत आए हैं, वही असली देशद्रोही हैं। या ये लोग हमको देशद्रोही बोलते हैं, हमें आतंकवादी बोलते हैं, हम नहीं हैं, वो लोग हैं।
तो ये आपने सुना, ये पूनम पंडित हैं, बुलंदशहर से यहाँ पर आ रही हैं रोज़ किसानों के समर्थन में, और इनका कहना है कि ये लगातार यहाँ पर मौजूदगी दर्ज कराकर किसानों को समर्थन कर रही हैं और जब तक ये तीनों कानून वापस नहीं हो जाते तब तक ये आंदोलन भी जारी रहेगा और पूनम का समर्थन भी जारी रहेगा। कैमरा पर्सन मोहित के साथ Abhishek Rawat, ABP news, Ghazipur border.